हेलो दोस्तो गूड इबनिंग दोस्तो आज इस वीडियो के माध्यम से मैं फिर आप लोग के बीच एक बार आ चुका हूँ आप लोग को मेरे उपर बहुती विश्वासा है और बहुती प्यार देते हैं मेरे सारे वीडियो को और आप लोग के बीच मैं इस वीडियो के माध सुत्रेपन का result आने का संभावित डेट है आज लेकिन result नहीं आया बहुत सारे candidate ऐसे हैं जो मुझे personal message करते थे call करते थे what's up message करते थे पूरा फृसान था result के रिगार्डिंग लेकिन result कल के date में आखरी रात तक नहीं आया चुकि मैं बता दू दोस्तो जब एन्यम का बजे रात के आसपास result आया था हम वीडियो बनाये थे उस रात 12 बजे अप्लोड किये थे 11 बजे रात याद करिए रात को result आया था 10 और 11 के बीच में आया था तो कल हम पूरे रात तक वेट किये 12 बजे तक वेट किये जो जानकारी हमको मिला था उसके रिगार्डिंग हम अपडेट दिये थे चलिए सारी बात को हम विस्तार में करते हैं क्यों नहीं result आया उसका भी region बताएंगे कब result आएगा वो भी हम आपको एक संभावित डेट बताएंगे संभावित डेट किसलिए बताएंगे वो भी जानकार देंगे और जैसे कि हमने आपको दिखा रहे हैं कम मार्क्स वाला का भी होगा result आईसा हम इसलिए कह रहा हूं कि एक जो notice अभी जारिक क्या है बिहार स्वास्त विभाग उसके रीगार्डिंग अब पूरे डीटेल्स जानकारी हम लेते हैं तो चलिए सब से पहले हम आपको जानकारी एन्यम रिजल्ट के रिगार्डिंग देते हैं फिर कम मार्क्स वाले को कैसे रिजल्ट होगा वो जानकारी क् कि आपको हम के आप लोग स्वास्तिवा के website पर फूरे दिन अफडेट रहें जैसे कि हम जानकारी दिये थे लेकिन result नहीं आया result के लिए merit list यानि कि merit list आना है और merit list पूर लूप से बनकर तयार है अगर आप लोग को हम कई वीडियो में जानकारी दिये थे आप लोग खुद भी राधिस्वा समिती बिहार के ओफिशल वेबसाइट पर मुवाइल नमबर निकाल करके या फिर खुद ओफिस वीजिट करके वहां से जानकारी फूच सकते हैं सबसे पहली बात मैं दोस्तों आप लोग को यह कहूंगा कि आपने मेरे वीडियो को देखते हैं प्यार देते हैं बहुत अच्छी बात हैं लेकिन आप लोग में से कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं जो कमेंट करते हैं वो कमेंट पढ़ने लाइक नहीं रहता है यार अगर आ इतना सठीक जानकारी देता हूं आपको साइध नहीं पता कि बिहार स्वास्तिवाग से रेलेटेड यूट्यूब पर कोई उतना सठीक जानकारी नहीं देगा कितना वीडियो मैं अप्लोट कर चुका हूं सिर्फ बिहार स्वास्तिवाग से रेलेटेड देख लिजे ऑफि कर देने पर आप लोग कभी कमेंट नहीं कर सकते हो नहीं कुछ पूछ सकते हो तो आप लोग को जैसा लगे कीजी मैं तो इतना ही कहूंगा कि आप लोग मेरे छोटे भाई वहन हो कोई विश्ट्वेंट ऐसे नहीं हो जिसे मैं अपने तरस नहीं मानता हूं इसलिए गलत कमें नहीं आया और आज भी रिजल्ट नहीं आया आज पूरे दिन रिजल्ट नहीं आया अब क्या बात है वो जानकारी हम फिर से प्राब्त किए वह हम आपको अभी बता रहा हूं बात यह है कि टेक्निकल इसू आ चुका है टेक्निकल इसू आने के कारण यहां पर फाइनल चीज नहीं बदा सकता है। अब मेरा कुछ वहां पर है जानकारी प्राफ करने का तरीक यो ty उसके माधियम से बस एक स्राइकारी मिला है कि टेखनिकल इसु के वज़ा से रिजल्टा जारी नहीं हुआ हैseat हैं अब टेखनिकल ही तो लगेगा दो दिन चार दिन पात दिन जो भी लगे यह डिपार्टमेंट की काम है अब वो टेक्निकल इसू खत्म होगा तो ही आप लोग का रिजल्ट आएगा यह सुनिस्चीत हो चुका है आज हम पूरे दिन आप लोग की चलते हम लगतार ऑफिस से विजिट किये कि कु क्योंकि आप लोग के परती मेरा पहुत रहाता है ध्यान कि मैं जल्दिस जल्दी वीडियो बनाओ क्योंकि यूट्यूपर मुझे पता है सबसे ज़्यदा मुझे ही देख्या दाता है हमाई साथ देख लिए सर्वे कर चुके हैं तो टेक्निकल इसू के वज़स से आप लो जानकारे मिलती है वह जानकारे हम आपको दे देते हैं आएसा नहीं कि 지ी हुटे में ऊफिस में बैठेंभे हो तेस आपका नोटिस जरूर देखा वगा यानि कि आपका एक्जाम से रिलेटेड आपका एक्जाम जो हुआ था वो एक्जाम आपको दो दिन में हुआ था ठीक है आपको दो के डेट में हुआ था आपको एक्जाम करम डेट बता देते हैं आप लोग का जो एक्जाम था 21 अक्टूबर और 22 अक्टूबर को होना था इ अब दो दिन एक्जाम हुआ था छे सिप्टों में यानि एक दिन में तीन सिटिंग लिया गया था और फिर दूसरा दिन भी तीन सिटिंग यानि कि टोटल यहां पर छे सिटिंग में एक्जाम लिया गया था गौड से समझेगा अब छे सिटिंग में एक्जाम लिया गया था अब अलग-अलग question के level था तो किसी sitting में hard question था तो किसी sitting में law question होगा यह ता है क्योंकि एक जैसी question नहीं हो सकता है अब अलग-अलग sitting होने के वज़से यहां पर विहार स्वास्त भाग ने एक notice जारी कर दिया है यह notice आप लोग official website पर देख सकते हो important notice अब यह जो notice है हम आपको पूरे यहां पर हम पढ़े हैं इस notice का कारण क्या है कि scoring evaluation scoring evaluation के regarding है यानि कि आप लोग का जो अलग-अलग stage में अलग-अलग shift में question level था उस question level को देखते वे आप लोग का scoring evaluation क्या जाएगा यानि कि आप लोग normalization का नाम सुने होंगे जिसे एकवी percentile कहा जाता है यानि कि एकवी percentile के तहत यहां पर score दिये जाएगे अब एकवी percentile का मतलब यहीं हुआ कि first sitting, first stage में यानि कि first sitting total exam वहा तो first sitting का question level second sitting का question के level third sitting का question के level देख करके उनमें से एक normalization mark निकारा जाएगा और उस normalization mark के आधार पर merit list यहां पर तयार किया गया है अब यहां पर बात करेंगी कि इसमें फायदा किसको है और घाटा किसको है commerce वाले को कैसे होगा यहां पर एक example दोना कि मान लेते हैं कि first sitting में यानि कि first exam था उसमें मान लेजे hard question था याद देखिएगा गौर से देखिएगा hard question था दूसरा sitting जो हुआ था उसमें मान लेते हैं कि medium कोईशण था मेडियम लेवल का मेडियम लेवल का कोईशन यहां पर दिखने को मिला तीसरा पर था थृसरा city गा प्र उसमें माल लेते हैं कि वीइजी लेवल का कईशन आ गया बिलिकुल लेवल क आ गया ब चौथा से यहां deposit है हुआ आ अपご जैसे कि पनाये होंगे तो उसका रिजल्ट यहां पर हो जाएगा याने कि जिन जिन. अस्तेज्भा में पेपर का जू लिवल था हाध इजी को बनाये होंगे उसमें और हार्ड जिसका क्वेशन हो होगा वो कम बनाए होंगे तो उसका रिजल्ट यहां पर हो जाएगा यानि कि जिन-जिन एस्टेजों में पेपर का जो लेवल था हार्ब हुआ होगा उन केंडिडिटों का अगर कम मार्क भी आएंगे तो उनका रिजल्ट हो जाएगा क्योंकि यहां पर पर संटाइल निकाल करके मेरिट लिस्ट त्यार किया गया है चुकि यह इंपोर्टेंट नोटिस जाड़े किया गया है यह नोटिस हम आपको टिलिग्राम ग्रूप में डाल देते हैं खुद से भी पढ़ सकते हो मल्टिपल बैच्छे पूरा निखा हुआ है देख लीचेगा और इस टिलिग्राम ग्रूप का लिंक डिस्क्रिप्सर माह है या फिर सॉर्च करियेगा मेडिकल जॉब टिलिग्राम पर आपको ग्रूप में जाएगा और मेडिकल जॉब में आपको जॉइन हो चाहिएगा लिंक भी हम डिस्क्रिप्सर में डाल चुके हैं वहां से भी जॉइन हो सकते हैं तो दोस्तों हमें उम्मीद करता है कि आपको पूरी जानकारी मिली किया होगा कोई डॉट हो तो आप लोग टेलिग्राम ग्रूप में कमेंट करके पूछ सकते हो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में या फिर कमेंट भी कर लेगा थैंक्यू